यह पता होने के भावचुद इस से बहुत डरर लगने वाला है। क्योंकि जरूरी नहीं सभी मूवीज आपके टाइप की हो और इस लिस्ट में हमने सिर्फ और सिर्फ हिंदी डब मूवीज को ही चुना है अगर आप भी मेरी तरह ऐसे गिल्टी प्लेशर्स देने वाले मूवीज के फैन है अगर तुम्हें छूप दी जाए किसी को मारने के लिए तो किसका खुन करोगे लेकिन ये सवाल अगर रियालिटी में बदल जाए अमेरिका के अंदर एक दिन के लिए जो चाहो जिसका चाहो मर्डर कर सकते हो किसी तरह की कोई कारवाई नहीं, कोई पनिश्मेंट नहीं इसी युनीक कॉंसेप्ट के साथ ये मूवी सिर्फ और सिर्फ उनी के लिए जो पहली बार कदम रख रहे है डिस्टर्बिंग मूवीज की दुनिया में अगर आप रेगिलर हॉरर मिस्टरी मूवीज देखते हो तो मूवी शायद आपको कही ना कहीं डिसपॉइंट जरूर करेगी लेकिन इसके युनीक और हट के कॉंसेप्ट के लिए इसे फुल मार्क्स जो किसी भी डाय हाट हॉरर फैन को अच्छे से डराएगी लेकिन वो कुछ मूवेंट से बस न्यू ओडियन्स के लिए मूवी मैं स्वाइल नहीं करूँगा लेकिन अगर आप किसी को डराना चाहते हो अच्छी तरह से तो ये मूवी वो काम कर सकती है अगर आपको ऐसी होरर मूवी पसंद है जिसकी स्टोडी उसकी बुनियाद है तो इस मूवी की बोल्ड और नीडर नन के साथ आप इस मूवी की मिस्ट्री को कैसे सॉल करने में लग जाओगे आपको पता ही नी चलेगा मूवी इस लिस्ट में सिर्फ और सिर्फ अपनी बेस्ट हिंदी डबिंग के लिए है कोई बेकार का बॉलिवूड रेफरेंस नहीं है और ना ही कोई चीप अक्सेंट कॉंजिरिंग सिरीज का ही एक पार्ट समझ सकते आप इसे लेकिन उस एक्सपेक्टेशन से इस मूवी को देखने मच जाना क्यूंकि ये मूवी स्लो पॉजन की तरह है पेशन्स रखने वाले के लिए ये मस्ट वॉच है आपको सुनने में बहुत ज़ादा वियर्ड और अजीब लगेगा होट और सेक्सी लड़की अगर बेबिसिटर हो तो दिमाग में तो एक ही तरह के खयाल आएंगे लेकिन एक छोटा सा ट्विस्ट और मूवी को देखने का पूरा नजरिया पलट जाता है उसके लिए आपको शुरुवात के थोड़े 20-25 मिनिट पेशन्स रखना होगा ये मूवी लॉजिक और सवाल पूछने वालों के लिए तो बिलकुल भी नहीं है बस अगर आपको भर-भर के खून खराबा देखना है और थोड़ा सा कॉमेडी और थोड़ा सा मतलब कुछ भी वाला एक्शन सीन्स और बहुत जादा भर-भर के खून तो ये मूवी अपने हट के युनीक ट्विस्ट के साथ आपको जरूर गिल्टी प्लेजर देगी मूवी की हिंदी डबिंग भी अच्छी है पस हिंदी में डब की गई गालियों को सुनने में थोड़ा अजीब लगेगा मूवी का दूसरा पार्ट भी नेट्फिक्स पर हिंदी में डब अवेलेबल है शॉट में अगर कहूं तो इस मूवी को आप स्केरी मूवी के फ्रेंचाइजी से भी कंपेर कर सकते हैं नंबर सेवन की मूवी का लीट रूल एक बच्चा ही है लेकिन बिलकुल भी बच्चों के लिए नहीं है अगर आपको क्लासिक हॉरर मूवी देखना पसंद है तो 1989 की पैट समेटरी आपके लिए है मूवी से पहले एक वार्निंग मूवी बहुत ज़्यादा पुरानी है तो स्पेशल एफेक्स बी एफेक्स ये सब ना के बराबर है लेकिन पालतु जानवरों का एक कबरिस्तान जहां पर तफन है एक मिस्टरी जो इस फैमली के उपर धीरे धीरे करके हावी हो रही है मूवी की मिस्टरी इतनी फ्रेश और यूनीक है कि इसे तीन बार रिमेक किया गया है लेकिन ओरिजनल तो हमेशा ओरिजनल होता है ये मूवी टिपिकल हमारे दादी मा की कहानी की तरह है जिसमें सारे सवालों के जवाब एंड में मिलते है लेकिन वहां तक पहुचने के बाद बड़ा मजा आएगा अगर आप पेशन्स रखके इसे देखेंगे मूवी की रिसेंटली हिंदी डबिंग की गई है इसलिए हमने इसे इस लिस्ट में रखा है जो मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा है नहीं तो 5-10 परसन स्टोरी शायद समझ में नहीं आती नमबर 6 पे मूवी नहीं पूरी फ्रेंचाइज ही है जिसके कॉंसेप्ट ने हॉरर को पूरी तरह रिडिफाइन करके रख दिया इस सीरीज का 3rd, 4th और 5th पार्ट हिंदी में अवेलेबल है निट्फिक्स पर पैरानॉर्मल अक्टिविटी अगर पार्ट बन आपने नहीं देखा है तो इस मूवी का 3rd, 4th और 5th पार्ट आपके लिए best option है मूवी first person perspective से shoot की गई है याने कि एक documentary की तरह है आप मूवी को देख नहीं जी रहे हो हर पार्ट में अलग-अलग concept मूवी का बस एक ही negative point है शुरुआत से आपको डराना शुरू नहीं करती character build up के लिए थोड़ा time लेती है लेकिन जब वो पहला horror scene आ जाता है तो आपका पूरा attention और पूरा ध्यान मूवी के ओपर चला जाता है मेरे life की वो पहली मूवी चाहां से मैंने ऐसी घिनोनी और brutal मूवी देखना शुरू किया और पता चला यार ये तो guilty pleasure है अपना हाली में Netflix पर हिंदी में release की गई 2008 की The Ruins ये मूवी एक perfect example है किसी mystery horror movie के लिए ये अजीब और गरीब चीज जो कुछ भी हो रही है वो क्यों हो रही है उससे जदा interesting वो कैसे हो रही है उस पे हमारा ध्यान रहता है 90% मूवी सिर्फ एक location में shoot की गई है लेकिन इसके बावजूत मूवी कहीं पर भी bore नहीं करती लेकिन फिर भी अंदर ही अंदर वो curiosity रहती है कि देखते है ना क्या होता है आगे मेरे हिसाब से तो इसी को guilty pleasure कहते है उस वक्त अगर आपका दिमाग 18 प्लस है तो ही आप इसे सह पाएंगे इस movie को हमने movies beyond imagination में भी recommend किया था क्योंकि इस movie की imagination और जिस तरह से उसे implement किया है सच में तारीफों के काबिल है नंबर 4 की movie मेरी personal recommendation है दस पेकार और घटिया horror movies देखने के बाद एक एक दम ही हटके और unique movie मिलती है जिसकी कहानी आपके दिमाग को हिला के रख देती है और cinematography तो हाखों को सुकून देती है 2010 की horror thriller mystery का perfect combination devil इस list की सबसे छोटी movie 1 hour 20 minutes budget तो almost ना के बराबर क्योंकि almost पूरी movie एक lift के अंदर shoot की गई है 5 लोग, एक lift और devil, too much fun movie कुछ जगव पे थोड़ी से डिली पढ़ जाती है और एक एक करके खतम हो रहा है लेकिन कौन किसको खतम कर रहा है कुछ पता नहीं movie को देखना चाहिए इसके story line के लिए cinematography और सभी actors की acting movie के hindi dubbing में कहीं जगों पर गालिया यूज की गई है जो थोड़ा सा movie से disconnect ज़रूर करती है लेकिन इस movie को इससे फरक ही नहीं पड़ता क्यूंकि devil का जो concept यूज किया गया है वो बहुत ही fresh और आप 100% end तक वेट करते रहोगे कि वो कौन है जो सब का खून कर रहा है lift में top 3 movies से पहले अगर आपको guilty pleasure का second part चाहिए तो इस वीडियो को like, dislike आपको जो साही लगे वो कीजिए अगर आपको dark movies देखना पसंद है और ऐसी movie जिसके visuals बार बार आपके दिमाग में खूमते रहे और इसी के साथ beautiful cinematography 2016 की a wellness for cure एक ऐसा wellness पा जो बेमारी को अजीब हो गरीब तरीके से treat करता है अगर आप investigation movies के fan है जहां चीज़े दीरे दीरे unfold होती है और बीच बीच में आने वाले अजीब हो गरीब घिनोने twist and turn आपको मजबूर कर देंगे कि इसके end में क्या reveal होने वाला है अगर आप में patience नहीं है तो ये movie आपके लिए बिलकुल भी नहीं है ये movie सिर्फ और सिर्फ डाक और weird movies को पसंद करने वाले fans के लिए है एक बहुत ही अच्छी हिंदी डबिंग के साथ ये movie आपको Netflix पर मिल जाएगी sci-fi movie के साथ अगर horror का तड़का हो जिसमें time travel full on drama, thriller, सब कुछ mix और साथी साथ professor 2018 की मिराच movie एक roller coaster ride की तरह है आप जो कुछ भी assume करके रखते हो ending में उससे कुछ अलग ही होता है time travel करके 25 साल पीछे जाकर एक बच्चे को बचाने के चक्कर में अपनी बेटी खो जाती है अब कैसे वीरा time के साथ खेल कर अपनी बेटी को बचा पाती है यानि उसकी ये story है movie 2 hour 10 minutes लंबी है पहला half an hour थोड़ा slow जरूर है लेकिन उसके बाद इस movie का screenplay आपको बहुत impress करेगा ये खास उन fans के लिए जो mind fucking movies को बहुत enjoy करते है movie थोड़ी complex जरूर लगेगी लेकिन अच्छी बात है हिंदी में available है number one की movie ने तो horror को redefine करके रख दिया है movie 70% quiet है लेकिन जो 30% background sound use किया है आपको hypnotize करके रख देगा जिसके लिए इस movie ने Oscar भी जीता है 2018 की The Quiet Place movie हाली में Netflix पर हिंदी में release हुई है इंसानों से 10 गुना जादा clever और fast इस movie का monster और start से end तक पूरी तरह एकदम tight screenplay इस movie को one of the best horror movie बनाती है अगर हमारी सोच कहीं match हुई इन हिंदी डब horror movies को लेकर तो aim करते है 12,000 likes के लिए अगर आप इस series का second part चाते है छोटी सी life है और बहुत कुछ quality देखना बागी है इसलिए ऐसी ही best movies and web series की list के लिए इस channel को subscribe करके bell icon ज़रूर दबाईए इस video की complete movies की list आपको हमारे instagram id अभी underscore review पे मिल जाएगे Thank you so much, love you, take care, bye bye